अग के साबढ़ लो आज मैं ओर एक वीडियो लेके आया हो पूरिया है स्क्तिते mechan सिवेंगोर से स्टेट सेटजर findingente जैसे नेट होता है आल इंडियो बेसिस पर यानि कि आपको एसिस्टेंट प्रोफेसरी का और जीरेट मिलने के लिए एक एक एक्जम कॉंडक्टेट करता है जैसे नाशनल टेस्टिंग एजनसी एंटिये और एक्ट होता है लहीं यह इस्टिंग दल विए जैसिस्टिंट प्रोफेसर होने के लिए आपको यह सेट क्वालिफाइड करना है ठीकैए अब मैं पहला बता रिचा रहा हूं कि उच्पिंगों सेट का ओलनाइन का जो फ्रॉंट किला वो पंदल तरीक को क्लोज हो किया है तो एक्सम का डेट है नाइन दिसेंबर 2018 या दखेगा है आपका 55% MSD ठीक है और 30 सब्चेट का एक्जाम होता है तो मैं आज वेस्ट बेंगोल का सर्विस कमिशन और वेस्ट बेंगोल सेट के बारे में थोड़ा सा आज बताऊंगा उसका जो पेपर है 30 पेपर से यानिकि 30 सब्चेट का ओपर यह एक्जाम होता है इस एक्जाम आपका एक्जाम होगा वह फस्ट पेपर और सेगेंड पर फस्ट पेपर में आपका 50 प्चास कोस्टन रहेगा यह जो आपका रहेगा जिनरल में डेल अबिलिटी लॉजिक लॉजिकल टेस्ट व्योपल और एंवर्मेंट और कंप्यूटर टेक्नलोजी जो रिजिनिंग ट अप्चिचूट ठीक है यह सब रहेगा 50 objective type questions reading comprehensive data analysis data interpretations इसका उपर टोटल आपका 10 section है यहांकि जेनल पेपर पर आपका 10 section है 10 section पे आपका every section आपका 5 questions आएगा यहांकि टोटल आपका 50 questions यहांकि नो नेगटिव मार्किंग ठीक है आपको सब अटेटिक कर सकते हैं यहांकि हार पर टूमार्स मिलेगा यांकि 50 questions questions 2 यांकि 100 मार्स कर और remaining पार्ट टू यांकि पेपार टू में आपका जो syllabus है सेट का website में जाके आप syllabus पोर डाउनलोड कर सकेएगा syllabus में देखिए दो पाट है एक है आपका पेपार 2 और एक है पेपार 3 यान कि पेपार 2 पेपर 3 मिला के एक ही पेपार होगा इस साल पेपार 2 पेपार 3 मिला के अभी यह साल एक ही पेपार होगा जिसमें 100 questions रहेगा हर questions 100 questions हर question का marks रहेगा 2 marks यानि कि 100 इंटू 2 200 marks यानि कि total 100 plus 200 300 marks का questions रहेगा से अब मैं बता हूंगा कि आपका जो second paper है यानि कि जो second paper है 100 questions उसमें जो part 2 part 3 paper है उसमें जैसे part 2 में आपका जैसे molecular biology आपका cell biology आपका biochemistry आपका genetics portion आपका evolutionary biology ecology ecology यह सब है अब मैं बताऊंगा कि आपका जो paper 2 में जो part 2 यानिकी paper 2 उसमें दो paper मिलाके यानिकी part 2 और पार्ट 3 पेपर मिलाके एक पेपर ही होगा एक सो मक्सका उसमें जो part 3 का paper है वो टोटल 41 यूनिट से डिवाइट किया गया है सेट पर यारी 41 यूनिट में डिवाइट किया है जैसे देखिए यूनिट 1 से 1 2 3 4 5 मैं आज थोड़ा सा syllabus के बार में आज description कर दे रहा हूँ थोड़ा सा मैं syllabus को highlight कर दे रहा हूँ आपका सामने syllabus को description कर दे रहा हूँ देखिए unit 1 2 3 4 5 ये 5 units आपका आएगा plant taxonomy a plant classification कर पर plant taxonomy and plant classification इसमें आप economy economic importance of algae fungi हा फिर आपका rhodophycce, chlorophycce, phyophacia, classification of the algae classification of the रौफाइटर, टेडोफाइटर, जिम्निस्पाम, angiosparm, monocod, dicod यह सब जो plant breeding वादा है थे plant systematic position, 5 kingdom system, plant classifications, taxonomy, nomenclature, binomial nomenclature, economic importance of the some plants, we have plant breeding, plant developmental biology, we have pollinations, sexual fertilization in flowering plants. ये जो मैं plant taxonomy, plant classification के बारे में बाता है, ये है आपका unit 1, 2, 3, 4, 5. अब जो unit 6 से लेके 8 तर, क्या रखेगा, unit 6, 7, 8, ये तीनों जो unit है, वो है plant physiology के उपर, plant physiology में आपको देखिए, plant physiology में आपको seed germination मिलेगा, plant hormones मिलेगा, plant growth regulators मिलेगा, photo synthesis मिलेगा, आपको respiration मिलेगा, photo respiration मिलेगा, c3, c4 cycle, camp pathology, c2 photo respiration, ये सब होगा आपका plant water relation, ये सब होगा आपका plant physiology मिलेगा, unit 6, 7, 8, अब है कि आपका unit 9, 10 यानि ये unit 9, 10 में आपका होगा animal taxonomy and animal classification, जैसे देखिए, इसके प्रोटोजवाब, अनिलीडा, आर्टोपोडा, मुलस्का, ये इतना types यारी कि non-corded, चैसे lower cordeds, hemigodas, hemigodas, urocorodas, cephalocorodas और जो corded animals थे, चैसे pieces, MPBR, reptilia, mammalia, ये सब animals means का आपका competitive anatomy पढ़ना है, ठीक है, उसका classification, systematic positions, binomial, nomenclature इसके बारे में, next हम लोगा जो unit 11 and unit 12, यार्की दो unit है, वो एक unit animal physiology यारी कि आपका animal security system, animal nervous system, animal muscular system, animal respiratory system, systems, exploratory system के बारे में पढ़ना होगा, और है animal developmental biology के बारे में, जैसे gametogenesis, spermatogenesis, eugenesis, fatmap, cleavage, types of eggs, depending on the york, pre-fertilization events, post-fertilization event, and then embryo formation, embryonic layers, इसके बारे में आपको पढ़ना होगा, next हम लोग का जो unit है, यारी unit number 13, 13 होगा आपका ethological unit, ethological यारी कि meeting, learning, learning, aggressive behavior, courtship behavior, etc. जिसको काई आगा animal behavior, फिर आप जाई है unit 14 & 15, जो दो unit है unit 14 & 15, यह अब parasitology को पढ़ना होगा, जो parasitology यानि कि host parasite interactions, types of parasites, hyper parasite, hyper parasitism, types of host, और आपका जो पढ़ना होगा, जैसे पर एक्जमबल, प्लास्मोडिया भाइबक्स, उच्छे गया बैंक्राप्ट, एसका लूब्रिकोइट, टीनिया सचीनेटा, टीनिया सुलियम, बहुत सारा जो आपका यह जो पर परासाइट से इसका आपका लाइफ साइकल पढ़ना है, उसका रेमेडिस हम लोग कैसे करेंगे, उसका symptoms क्या है, यह सब के बाड़ में हम लोग पढ़ेंगे और हम लोग जाएंगे आप unit 16, unit 16 में आपका genetics के बाड़ में है, जैसे sex determination, sex determination, complementation test, test cross, back cross, mandalian extension, mandalian law, mandalian law extension, co-dominance, incomplete dominance, linkage, crossing over, chromosome map, nutrition, that is the gene nutrition, chromosomal nutrition, chromosomal abnormalities, non-disjunction cases, ठीक है, यह सब पढ़ना होगा, genetics portion पर, next हम लोग का है unit 17, जिसका नाम है cell biology, यानि के आपका structure of progratic eubatic cell, structure of the cellular organals, जैसे mitochondria, chloroplast, endoplasma reticulum, ribosome, lysosomes, etc, उसका active transport, passive transport, diffusion, osmosis, types of the membranes, etc. unit 18, 19, 20, यानि की का unit 3, यानि की 18, 19, 20, यह तीनों उनिट्स आपका ecology, ecosystem and environmental biology, जिसमें आपका ecology का पढ़ना होगा, फिर आपको types of interaction के बाड़े में, abiotic, biotic interaction, पर आपका बहुत सारा, जैसे food chain, food wave, ecological pyramids, inverted pyramids के बाड़े में, पर आपका nitrogen cycle के बाड़े में, यह सब बढ़ना होगा, नेक्स्ट आपका unit 21, 22 है, वो है totally आपका microbiology-based unit, microbiology यानिक आपका types of the, taxonomy, types of the virus, bacteria, virus, bacteria, fungi, फिर आपका mycoplasma, antibiotics, antibiotics, फिर आपको बहुत सारा microbes के बाड़े में आपर पढ़ना होगा, ठीक है, नेक्स्ट हम लोग का जो unit है, यह की unit number 23, जो है immunology, immunology में जाइसे देखिए आपका primary जो आपका antibody का structure, antigen का structure, फिर antigen processing presentation, mac membrane attack complex, mac membrane complex, major histamine compatibility complex, mac1, 2, T cell receptor के बाड़े में, types of the cell, which help in the immune response, cellular immune response, immoral cell immunity, cell mediated immune response, यह immunology के बाड़े में आपका जानना होगा, ठीक है, और जो unit 24, 25, 26, 27, यह चाहर unit है, 24, 25, 26, 27 हो है biochemistry, यह आपका metabolism, enzyme, kinetics, glycolysis, creep cycle, electron transport system, इसके बाड़े में आपको जानना होगा, next है आपका unit 28, 29, 30, 31, 35, यह पांच उनीच है, बहुत important है, इसमें आपका fundamental processes रहेगा, fundamental processes यह आपका lysogenic cycle, lytic cycle, transduction pathogen, यह आपका रहेगा, conjugation, transformation, DNA as a genetic material, DNA structure, DNA-RNA difference, RNA structure, DRNA, RRNA, MRNA, फिर इसका replication, replication enzymes, transcription, translation, बहुत prokreatic and ucratic के लिए, regulation of the gene expression, regulation of the prokreatic gene expression, regulation of the ucratic cell, tryptophenopidon, labopidon, process के बार में, fundamental process के बार में, इसको जानना होगा है, next unit है, यह जैकि one unit, unit no. 33, उसमें आपका है, recombinant DNA technology, tools and techniques of the recombinant DNA technology, unit no. 34 पे आपका आपका आजाएगा, animal and plant bi-technology, जिसमें आपका micropropagation, tissue, tissue cultures, micro totipotentials, यह सब के बार में, next unit हम लोग का 35, 36, 37, 38, 39, 40, 6 units आपको molecular techniques के बार में पढ़ना गए, यह बहुत लार्ज techniques है, जैसे applied biology का जाते, इसको कहेंगे, हम लोग जो applied biology का का हम लोग instruments यूज करते, जो से chromatographic technology, अब फिर आपका microscopic electronic microscope, radio isotopes करते, पिर हम लोग यूज करते, रिया, rr, radio immuno assay, ELISA enzyme linked, immuno assay का जाता है, electrophoresis, electrophoresis, pH, hds, electrophoresis, इसके बार में हम लोग को जानना हो गया, और लास्ट वाम लोग का 41 number unit है, उसका नाम है आपका biostatistics, यानि का mean, mode, median, standard deviation, standard error, variance, variables, mathematical explanation, regression, probability distribution, poison probability distribution, binomial probability distribution, frequency distribution, polygon, histogram, pie diagram, part diagram, data interpretation, तो यह सब के बार में आपको एक unit में मिल जेगा, अब आपके हाथों में आपके हाथों में, अक्ट्रोबर एक माई नॉमेंबर यानि कि आपके हाथ में दो माई न तक है, उसमें आपका preparation जितना हो सके जल्दी कर लीजे, क्यूंकि यह से क्लियर करने के बाद आपको कही पर भी इंटर्व्यू जॉब करने के लिए आप अपलाई कर सकते हैं, तो यह गौर्णमेंट कॉलेज पर जो डिग्री जनरल डिग्री कॉलेज है, जो बढ़ा जाता है तो मैंने आज फरस आपका ओश्विंगो से यानि की कॉलेज सर्विस कमिशन के बाद में आज बता दिया, बहुत सारा स्टेट पर जो स्टेट हैं हम लोग का जैसे जैसे आप सोचिए उरिश्या, फिर आप जारखंट, विहार, जो हम लोग का जो ओश्विंगों के नेवरिंग जो स्टेट है, उसमें भी सेट होता है, ठीक है, स्टेट इलिजूरी टेस्ट मैंसी बाद में बताया, ठीक है, तो मेरा वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, जितना होचा के शेयर कीजिए, और कॉमेंट्स बॉक्स में जाके कॉमेंट्स कीजिए, और मेरा इस वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरा चैनल का नाम है कोशी एडुकेटर, और बिल आइकन को द झाल झाल